Sahara refund under processing. अगर आप भी सहारा रिफंड पोर्टल पर रिफंड के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किए हैं और आप जानना चाहते हैं कि आपका सहारा रिफंड का स्टेटस क्या है, रिफंड की राशि आपके बैंक खाते में क्रेडिट हुआ है या नहीं, तो इसके लिए आपको बिल्कुल भी चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज के इस वीडियो में मैं आपको सहारा इंडिया स्टेटस चेक करने के तरीका बताया है, जिन तरीके का उपयोग करके आप घर बैठे बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के उपयोग से सहारा रिफंड पोर्टल पर रिफंड की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। आपको बता दें कि सहारा रिफंड स्टेटस चेक करने के लिए आपको सबसे पहले सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल के आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। वहां से आप सहारा इंडिया स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आप किस प्रकार से सहारा इंडिया status online check कर सकते हैं एवं अपने रिफंड से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप सहारा इंडिया के विभिन्न फंडों में निवेश किए थे और अगर आप सहारा रिफंड पोर्टल के जरिए रिफंड लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाए हैं तो आपके लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि सहारा रिफंड पोर्टल के माध्यम से पहले चरण के लिए सभी एलिजिबल निवेशकों के बैंक खाते में दस हज़ार रुपये तक ट्रांसफ़र की जा रही है। ऐसे में सभी निवेशक जिन्होंने रिफंड पोर्टल पर रिफंड लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, वह आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन माध्यम से रिफंड की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, ताकि उन्हें पता लग सके कि रिफंड स्टेटस की स्थिति क्या है, उनके बैंक खाते में रिफंड की राशि ट्रांसफ़र की गई है या नहीं। सभी निवेशक जिन्होंने रिफंड लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया है, वह सहारा रिफंड पोर्टल पर आवेदन की स्थिति चेक कर सकते हैं, उनका आवेदन स्वीकृत किया गया है या नहीं। आवेदन स्वीकृत हो जाने के बाद वेरिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू की जाती है। उसके बाद एलिजिबल निवेशकों को पहले चरण में डीबीटी के माध्यम से अगर उनका आधार कार्ड बैंक खाते के साथ जुड़ा हुआ होता है तो दस हज़ार रुपये तक ट्रांसफ़र की जा रही है। रिफंड की राशि सात दिनों के भीतर ट्रांसफ़र कर दी जाती है। ऐसे में जिन्होंने सहारा रिफंड पोर्टल पर रिफंड की आवेदन की स्थिति चेक किए हैं एवं उनका रिफंड कंप्लीट कर दिया गया है, तो उन्हें एक से दो सप्ताह का इंतजार करना होगा। जल्द ही उनके बैंक खाते में रिफंड की राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। केंद्र सरकार के द्वारा पहले चरण में रिफंड की प्रक्रिया के लिए एलिजिबल निवेशकों की लिस्ट जारी करके उन सब निवेशकों को डीबीटी के माध्यम से रिफंड की जा रही है। अधिक जानकारी के लिए पोर्टल पर जाकर लॉग इन करके आवेदन की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, ताकि आपको आपके आवेदन की सही स्थिति का पता लग सके एवं अगर आपके आवेदन में किसी प्रकार की कोई कमी रह गई हो तो उसे आप जल्द सुधार कर सके। रिफंड लेने के लिए जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, वे अब सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल पर रिफंड की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं।
इसके लिए आप आगे दी गई स्टेप्स फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले CRCS Sahara refund portal URL पर जाएँ। अब होम पेज पर रिफंड की स्थिति, आवेदन की स्थिति वाले विकल्प का चुनाव कर ले। अब अपने रजिस्ट्रेशन को लॉग इन करने के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर एवं पासवर्ड दर्ज करके सबमिट वाले बटन पर क्लिक करें। अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आया होगा। उस ओटीपी को दर्ज करके सबमिट करें। अब आपकी स्क्रीन पर रिफंड की स्थिति दिख जाएगी कि आपका अमाउंट आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र की गई है या नहीं, या फिर आप रिफंड के लिए एलिजिबल है या नहीं। इस तरह से आप सहारा रिफंड पोर्टल के ज़रिए रिफंड की स्थिति ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। सहारा के निदेशक जिन्होंने रिफंड लेने के लिए सहारा रिफंड पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, वह अब अपना रिफंड का स्थिति ऑनलाइन चेक कर रहा है एवं रिफंड की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। रिफंड पोर्टल पर रिफंड की स्थिति, आवेदन की स्थिति इत्यादि सारी जानकारी अपडेट कर दी गई है। निवेशक रिफंड पोर्टल के आधिकारिक वेबसाइट से सारी जानकारी ऑनलाइन चेक कर सकते हैं।